तो आप किस तरीके से एक Telegram Bot क्रिएट कर कर मनी मेक कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस, सबसे पहले आपको Google AI स्टूडियो के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे आप Google AI स्टूडियो के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लें, अब आपको यहाँ पर कुछ नेसेसरी सेटिंग्स को कर लेना है। जैसे पहले आपको चैट के ऊपर आना है, मॉडल के अंदर आपको जेमिनी 2.5 प्रो इसको चूज़ कर लेना है। अब आपको एक सिंपल सा गेम क्रिएट करना है Google AI स्टूडियो के माध्यम से। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेने वाले हैं रॉक पेपर सीजर का गेम का। तो हम यहाँ पर Google AI स्टूडियो के माध्यम से रॉक पेपर सीजर का गेम क्रिएट करने वाले हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ पर प्रॉम्प्ट की ज़रूरत होगी और कुछ इमेजेस की ज़रूरत होगी। तो पहले हम यहाँ पर रॉक पेपर सीजर का कुछ इमेजेस को डाउनलोड करने वाले हैं। तो सिंपली यहाँ पर इमेजेस को डाउनलोड करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं प्ले स्टोर का। तो सिंपली आपको जाना प्ले स्टोर के ऊपर एंड सर्च में आपको टाइप कर देना रॉक पेपर सीजर। आपके सामने बहुत सारे गेम्स आ जाएंगे। अब आपको यहाँ पर एक गेम को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको इनकी इमेजेस दिखाई दे रही होंगी, आपको इनको डाउनलोड कर लेना है। तीन चार इमेजेस को डाउनलोड कर लेना है। अब आपको अगेन जाना Google AI स्टूडियो के ऊपर एंड यहाँ पर आपको इस प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, जो कि आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो मेक श्योर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले ताकि आप इस प्रॉम्प्ट को एक्सेस कर सकें। तो यहाँ पर मैंने प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट कर दिया है। अब आपको यहाँ पर आना है, प्लस इसके ऊपर क्लिक करना है, अपलोड फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है एंड जहाँ पर भी आपने अपनी इमेजेस को सेव कर रखा है वहाँ से आपको अपनी इमेजेस को यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैंने पहली इमेज को इंपोर्ट कर लिया है। मैं अगेन इसके ऊपर क्लिक करूँगा प्लस के ऊपर, देन अपलोड फाइल इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से दूसरी इमेज को इंपोर्ट कर लेंगे, अगेन प्लस के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम तीसरी इमेज को भी इंपोर्ट कर लेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर अपनी प्रॉम्प्ट टाइप कर दें, इमेजेस को इंपोर्ट कर लें, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, रन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो Google AI स्टूडियो यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा और कुछ ही मिनटों में आपको यहाँ पर कोड्स बनाकर दे देगा, जो कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर क्रिएट कर लिया। तो यहाँ पर मैंने अपनी पूरी प्रॉम्प्ट वगैरह डाली थी एंड यहाँ पर मेरा पूरा कोड क्रिएट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मैं अपने कोड को कॉपी कर लूँगा। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको जाना है अपने कंप्यूटर के होम पेज के ऊपर, यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है, न्यू इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको टेक्स्ट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर आपको इसको ओपन कर लेना है और जो कोड आपने Google AI स्टूडियो के माध्यम से कॉपी किए थे उसको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आना है, फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करना है, डेस्कटॉप इसको चूज़ कर लेंगे एंड यहाँ पर हम टाइप करेंगे इंडेक्स dot H T M L. इस प्रकार से आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब इसको हम यहाँ पर मिनिमाइज़ करेंगे एंड हमारी जो यहाँ पर बेसिक ऐप है कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई देगी। अब मैं इसको यहाँ पर ओपन करूँगा और चेक करूँगा कि मेरा यहाँ पर जो गेम है वो वर्किंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो मैंने यहाँ पर इसको ओपन कर लिया है और कुछ इस प्रकार से हमारा गेम यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। अब मैं स्टार्ट गेम इसके ऊपर क्लिक करूँगा। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर जीता हुआ स्कोर मेरा बढ़ रहा है। अब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मैं जीता हूँ स्कोर मेरा बढ़ रहा है एंड यहाँ पर मैं लूज़ कर गया हूँ। इस प्रकार से गेम यहाँ पर वर्क कर रहा है। तो सिंपली मैंने यहाँ पर अपना गेम तो क्रिएट कर लिया। अब हम अपने गेम को होस्ट करने वाले हैं। तो होस्ट को करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं गिटहब का। तो सिंपली आपको जाना है गिटहब के ऊपर और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। और अकाउंट क्रिएट करना कोई बड़ी बात नहीं है, बेसिक इन्फॉर्मेशन दोगे तो गिटहब के ऊपर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड दोस्तों जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट हो जाए उसके बाद आपको यहाँ पर आना है। यहाँ पर आपको प्लस का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, न्यू रेपोजिटरी इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी रेपोजिटरी का नेम डाल देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर नेम डाल देता हूँ रॉक पेपर। ओके, यहाँ पर ये अवेलेबल है। ओके, पेपर की स्पेलिंग थोड़ी गड़बड़ कर दी, ठीक करता हूँ, देखता है अवेलेबल है कि नहीं है। ओके, ये अवेलेबल है, रॉक पेपर यहाँ पर अवेलेबल है। अब हम बॉटम में जाएंगे, यहाँ पर पब्लिक चूज़ करेंगे, देन क्रिएट रेपोजिटरी इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अपलोडिंग एंड एडजस्टिंग फाइल का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है, चूज फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है। अब हम जाएंगे डेस्कटॉप के ऊपर एंड जहाँ पर भी आपने अपना इंडेक्स वाला पोर्शन को सेव कर रखा है उसको आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है और फाइल आपकी यहाँ पर क्या हो जाएगी, अपलोड हो जाएगी। जैसे ही आपकी फाइल यहाँ पर अपलोड हो जाए उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी फाइल यहाँ पर सेव हो जाएगी। इतना काम आपको यहाँ पर करना है। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको जाना है इस वेबसाइट के ऊपर जिसका नाम है वर्सल डॉट कॉम। अब आपको इसके ऊपर आना है और जिस ईमेल आईडी से आपने गिटहब के ऊपर अकाउंट क्रिएट करा है उसी ईमेल आईडी से आपको वर्सल के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसा वर्सल के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लें उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, ऐड न्यू इसके ऊपर क्लिक करना है, प्रोजेक्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जितने भी आपके गिटहब के अंदर प्रोजेक्ट सेव होंगे सारे प्रोजेक्ट्स आपके यहाँ पर दिखाई देंगे। जैसे कि अभी हमने यहाँ पर रॉक पेपर वाला प्रोजेक्ट क्रिएट किया था वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब आपको यहाँ पर आना है, इंपोर्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपने प्रोजेक्ट का नेम डालना है तो इसी को मैं यहीं पर यही रखने वाला हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, डिप्लॉय इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका प्रोजेक्ट यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और आपका प्रोजेक्ट यहाँ पर होस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका प्रोजेक्ट होस्ट हो चुका है और जैसे ही आपका प्रोजेक्ट यहाँ पर होस्ट होगा तो कुछ इस प्रकार से आपका प्रोजेक्ट यहाँ पर दिखाई देगा। देखो हमारा गेम यहाँ पर होस्ट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर आना है, कंटिन्यू टू डैशबोर्ड इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको आपके प्रोजेक्ट का लिंक दिखाई देगा जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले मैं आपको यहाँ पर प्रोजेक्ट दिखाता हूँ कैसा यहाँ पर होस्ट हुआ है। इस प्रकार से मेरा प्रोजेक्ट यहाँ पर होस्ट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर आना है, आपको यहाँ से इस लिंक को कॉपी कर लेना है, तो इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, कॉपी लिंक एड्रेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इतना काम हमने यहाँ पर समाप्त कर दिया है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पर अपने गेम के लिए टेलीग्राम बोट क्रिएट करने वाले हैं। तो अब आपको सिंपली जाना है टेलीग्राम के ऊपर एंड इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे आप टेलीग्राम के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे, अब आपके आप, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर आना है एंड सर्च में आपको टाइप कर देना है बोट फादर, बोट फादर। जैसे आप सर्च में बोट फादर टाइप करेंगे तो आपके सामने बोट फादर की मेन वेबसाइट आ जाएगी। अब आपको इसको यहाँ पर ओपन कर लेना है। अब आपको यहाँ पर आना है मैसेज, इसके ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना स्टार्ट, देन स्लैश इसको टाइप करना है, देन एंटर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आपके सामने न्यू पेज आ जाएगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा न्यू बोट का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर अपने बोट का नेम देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर इसका नेम देता हूँ रॉक पेपर सीजर। इस प्रकार से यहाँ पर मैं इसका नेम दे रहा हूँ, स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक हो सकती है, ठीक है। यहाँ पर इस प्रकार से इसका मैंने नेम दे दिया है। अब मैं यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पर इसका नेम इसने एक्सेप्ट कर लिया है। अब मुझे यहाँ पर इसका यूज़र नेम क्रिएट करना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैं इसका यूज़र नेम रख देता हूँ रॉक नाइन डैश बोट और चेक करूँगा क्या यूज़र नेम यहाँ पर अवेलेबल है या नहीं है। तो मैंने इसके ऊपर क्लिक किया है एंड यहाँ पर ये यूज़र नेम अवेलेबल नहीं है, तो इसको मैं अगेन टाइप करूँगा, रॉक पेपर डाल देता हूँ एंड डाल देता हूँ एट बोट। चेक करते हैं यहाँ पर ये अवेलेबल है या नहीं है, तो यहाँ पर ये अवेलेबल है। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर अपना बोट क्रिएट कर लिया है, ठीक है। और बोट का यूआरएल आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, तो मेरा बोट यहाँ पर क्या हो चुका है, क्रिएट हो चुका है। अब इसके अंदर हम अपने गेम को ऐड करेंगे। तो गेम को ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, थ्री डॉट इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा माई गेम्स का। देखो यहाँ पर माई गेम्स का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर न्यू गेम का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करना है, ओके इसके ऊपर क्लिक कर देना है, एक्सेप्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर आपका बोर्ड दिखाई दे रहा होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर we will offering a game no, ठीक है ना। तो अब आपको यहाँ पर ये वाला ऑप्शन नजर आएगा। अब आपको यहाँ पर सेट इनलाइन इसके ऊपर क्लिक कर देना है, choose a bot to change inline queries. यहाँ पर मुझे अपना बोट चूज़ करना पड़ेगा, ओके। तो पहले मुझे यहाँ पर अपना बोट चूज़ करना पड़ेगा, तो बोट को मैं यहाँ से चूज़ करूँगा। इस वाले बोट को मैं चूज़ करने वाला हूँ क्योंकि ये मैंने क्रिएट किया है, तो इसको यहाँ पर मैंने इस प्रकार से चूज़ कर लिया है।
ओके, अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, इसकी इनलाइन को ऐड करना है। तो मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर मैं इसकी इनलाइन ऐड कर दूंगा। जैसे कि मैं पहले लिख दूंगा प्ले एंड फन। इस प्रकार से यहाँ पर मैंने इसकी इनलाइन को ऐड कर दिया है। देन इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर मेरी इनलाइन क्या हो चुकी है, ऐड हो चुकी है। ओके, इतना काम आपने कर दिया। उसके बाद अगेन आपको यहाँ पर आना है, थ्री डॉट इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एडिट योर बोट्स इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है, अब आपके सामने सारे बोट्स जाएंगे जो कि आपने क्रिएट किए हैं। तो यहाँ से मैं अपने जो मैं जिस पर मैं अपने गेम ऐड करना चाहता हूँ उस बोट को मैं यहाँ पर चूज़ कर लूँगा। यहाँ पर आपको बोट सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आप कॉन्फ़िगर मिनी ऐप इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एनेबल मिनी ऐप का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, ओके ठीक है, यहाँ पर मैंने इसको ऐड कर दिया। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना यूआरएल ऐड करना है जिसको आप बेसिकली अपने गेम के अंदर दिखाना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं अपने यूआरएल को ऐड कर दूंगा, देन इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मेरा यूआरएल भी ऐड हो चुका है। अब आपको बैक बोट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एडिट बोट का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है ना, okay okay okay, no no no, मैंने गलती कर दी यहाँ पर। ओके नो, यहाँ पर हमें ये नहीं, हमें बोट सेटिंग के ऊपर क्लिक करना था, गलत कर दिया। बोट सेटिंग इसके ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको मेनू बटन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर कॉन्फ़िगर मेनू बटन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अगेन आपको यहाँ पर अपने यूआरएल को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, देन एंटर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, इतना काम कर दिया। अब आपको अगेन थ्री डॉट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है, ओके ओके ठीक है, ओके ठीक है ठीक है, सेंड मेन्यू, ओके ठीक है, यहाँ पर मैंने इसको ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे लिखा आ रहा है send the title to display on the button use for menu. तो यहाँ पर क्या आपका मेनू बटन को दिखाई देना चाहिए, जैसे कि मैं यहाँ पर प्ले दिखाना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं टाइप कर दूंगा प्ले, देन इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ओके, इतना काम भी मैंने यहाँ पर कर दिया है। अब आपको बैक बोट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको आना है एडिट बोट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको एडिट बियो टॉपिक ये नज़र आ रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, अब आपको यहाँ पर फोटो ऐड करना है जिसको आप बेसिकली अपने बोर्ड के अंदर दिखाना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एक लोगो दिखाना चाह रहा हूँ तो मैं फोटो इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, डाउनलोड्स इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इसको मुझे यहाँ पर दिखाना है, देखें ना, इसको मुझे दिखाना है, मैं सेंड इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। ठीक है ना, इस प्रकार से यहाँ पर मैंने क्या कर लिया, अपना कंप्लीट बोर्ड रेडी कर लिया। अब मैं यहाँ पर चेक करने वाला हूँ मेरा बोट यहाँ पर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैं बैक बोट इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। ठीक है, again back to bot list इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मेरा मेन बोट था ना, इसको मैं यहाँ पर चूज़ कर लूँगा। No no no, back bot इस पर क्लिक करेंगे, हाँ इसको मैं चूज़ कर लूँगा और यहाँ पर आपको आपका बोट दिखाई दे रहा होगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से मेरा बोट यहाँ पर क्या हो चुका है, ओपन हो चुका है। अब मुझे यहाँ पर चेक करना है कि मेरा गेम यहाँ पर प्ले होगा या नहीं होगा। तो अब आपको यहाँ पर स्टार्ट का ऑप्शन नजर आएगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको प्ले का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है, देन कंफर्म इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और देखो इस प्रकार से आपका गेम आपके बोर्ड के अंदर ऐड हो चुका है। ठीक है ना, तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर क्या कर लिया है, अपना टेलीग्राम का Gaming Bot क्रिएट कर लिया है। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपने टेलीग्राम का Gaming Bot क्रिएट कर सकते हैं। अब आपको अपने बोट को मोनेटाइज कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो गाइस, बोट को मोनेटाइज करने का सिंपल तरीका यहाँ पर ये है, जब आप अपनी ऐप क्रिएट करें, जैसे कि मैंने यहाँ पर अपने कोड ऐड किए थे ना, तो इसी कोड के अंदर अपनी एड्स को ऐड कर देना है। और एड्स आपको कहाँ से मिलेंगी? एड्स आपको यहाँ पर दो तरीके से मिल सकती हैं। या तो आप अपनी ऐप को गूगल एड मोब के अंदर ऐड कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर एड स्टारा के माध्यम से अपनी एड यूनिट क्रिएट कर सकते हैं। जो भी आपको तरीका पसंद आ रहा है उस तरीके से आपको अपनी एड यूनिट को क्रिएट कर लेना है और उसको आपको अपने कोड्स के अंदर ऐड कर देना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, बेसिकली कोड्स के अंदर जाना है, स्क्रिप्ट के पास, आ, स्क्रिप्ट, ये वाला स्क्रिप्ट आपको दिखाई दे रहा है ना, इसके नीचे आपको अपने कोड्स को ऐड कर देना है और आपके बोट के अंदर क्या हो, आपका जो गेम होगा उसके अंदर क्या होगा, ऐड दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। और इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं, सिंपली आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं, प्रीवियस वीडियोस को देख लेना। बोट्स के ऊपर मतलब Telegram Bot हुआ या फिर ऐप्स हुआ, बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं जहां पर मैंने आपको डिटेल तरीका बताया है कैसे आप अपनी ऐप को monetize कर सकते हैं। तो उस तरीके से आपको अपनी ऐप को monetize कर लेना है और इसके माध्यम से आपको यहाँ पर अर्निंग स्टार्ट कर लेना है। I hope आपको आज का तरीका समझ आया होगा कैसे आपको एक बोट क्रिएट करना है, वो भी आपको समझ में आया होगा कैसे इसको monetize करना है, उसका तरीका मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।